तीसरे टेस्ट मैच से पहले भारत को बड़ा जटका लगा है टीम इडिया के तेज गिनबाज उमेश यादव आस्ट्रेलिया के खिलाफ शेश दो टेस्ट मैचों से बाहर हो चुके हैं उमेश यादव बॉक्सिंडे टेस्ट के दोरान चोटिल हुए थे जिसके बाद अवह जल्द स्वधेश लोटने वाले हैं मेलबन टेस्ट में गिन बाजी के अगरान चोटिल हुए उमेश यादव ने उस वक्त अपनी पिंडली की मास पेशियों में खिचाव महसुस किया था जिसके बाद उन्हें लंगडाते हुए मैदान छोड़ना पड़ा था ये वाकिया उसले की दूसरी पारी के 7.4 ओवर का है उमेश यादव उस वक्त जो बंस को गिन बाजी कर रहे थे और वो अपना उस वक्त चोथा ओवर फैंक रहे थे उमेश यादव ने दौल लगाई और जैसे ही हाथ से गिन को रिलीज किया उन्हें कुछ खिसाव मैसूस और इसके तुरंद बाद उमेश यादव ने फीजियो को मैदान पर आने का इशारा किया वहलंगडाते हुए ड्रेसिंग रूम चले गए और अपना पहला टेस्ट मैच खेल रहे मौमद सिराज ने इसके बाद उनका ओवर पूरा किया था तो भाई ये अगर उमेश याद अठासी रन पर 6 विकेट रहा उमेश यादव टेस्ट में एक पारी में तीन बार 5 या उससे जादा विकेट जटक चुके हैं बात अगर 75 वनडे मैचों की करें तो इसमें उमेश यादव ने 106 शिकार किये हैं वहीं साथ T20 मैचों में इस गेनवाज ने 9 विकेट जटके ह बताने की भारत में ऑस्टेलिया को मेलबन में खेले गए बॉक्स इंडे टेस्ट में 8 विकेट से माद दी थी इसी के साथ तीम इंडिया ने 4 मैचों की सीरीज में एक एक से बराबरी कर ली है श्रिंखला का पहला मुकाबला एडलेड में खेला गया था जिसमें मेजबान आस्टेलिया ने 8 विकेट से जीत हासिल की थी तो अब भारत्य टीम शेश दो मैच खेलेगी आस्टेलिया के खिलाब और ये आगे के जो दो मैच हैं वो तै करेंगे की इस सीरीज का विज़ता कौन रहता है तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही अगर कोई सवाल और शुज झाल झाल झाल